नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में इक्कीस ने भरे पर्चे, मंत्री मिथिलेश पाँच करोड़ संपत्ति के मालिक। राज्य में सोमवार को इक्कीस प्रत्याशियों ने नामांकन किया है। इनमें मंत्री मिथिलेश ठाकुर और भाजपा के भानु प्रताप शाही भी शामिल हैं। शपथ पत्र में दिए ब्यौरे के अनुसार मंत्री ठाकुर के पास पाँच पॉइंट एक एक करोड़ की तो भानु के पास एक पॉइंट सात तीन करोड़ रुपए की चल संपत्ति है। मंत्री ने जहां गढ़वा के श्री बंशीधर नगर से पर्चा भरा है, वहीं भानु ने गढ़वा के भवनाथपुर से नामांकन भरा है। इसके अलावा झामो प्रत्याशी अनंत प्रताप देव ने गढ़वा से, झामो विधायक संजीव सरदार ने पोटका से और झामो प्रत्याशी मंगल कालिंदी ने पूर्वी सिंहभूम के जुगल सराय से नामांकन किया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया है कि पहले चरण के अब तक कुल 25 प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किया है। उन्होंने बताया है कि आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन को लेकर अभी तक छह प्राथमिकी दर्ज कर नियमानुसार कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने आम नागरिकों से अपील की है कि किसी को भी कहीं से भी आदर्श आचार संहिता का मामला मिलता है तो वह अविलंब निर्वाचन आयोग के ऐप सी विजिल पर उसे अपलोड करे। मैया मेरी योजना झामो ने अधूरी लागू कराई, चंपई सोरेन। भाजपा नेता और पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि Maiya saman Yojana का पूरा खाका उन्होंने तैयार किया था। प्रदेश की महिलाओं के जीवन स्तर को सुधारने के लिए बनी इस योजना को झामो सरकार ने अधूरे तरीके से लागू किया है। भाजपा की सरकार बनने पर Gogo didi yojana को राज्य में लागू कराएंगे। चंपई सोरेन को कांडरा, गम्हरिया और आदित्यपुर में कार्यकर्ताओं से मुलाकात के बाद स्थानीय होटल में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। चंपई सोरेन ने कहा है कि पाँच माह में उन्होंने जो काम किया वह साढ़े चार साल में भी सरकार नहीं कर पाई। अब उनके निर्णयों को झारखंड सरकार रोक रही है। शिक्षक बहाली, सिपाही भर्ती शुरू की गई थी और नियुक्ति के लिए कैलेंडर बनाया गया था, लेकिन हेमंत सरकार में अब तक रोक दिया गया है। पूर्व सीएम ने कहा है कि झारखंड के गठन में भाजपा का अहम योगदान है। यही कारण है कि यह पार्टी ही बेटी, माटी और रोटी की रक्षा कर सकती है। प्रदेश में भाजपा की सरकार बनते ही सिद्धू कान्हू की धरती संताल में बांग्लादेशी घुसपैठियों को खदेड़ा जाएगा। सहायक पुलिसकर्मियों का पोस्टल बैलेट से होगा मतदान। भाजपा प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग पहुंचकर सहायक पुलिसकर्मियों को पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान कराने के लिए ज्ञापन सौंपा है। विधि प्रकोष्ठ के संयोजक सुधीर श्रीवास्तव ने बताया है कि जो दिन रात संघर्ष करके अपना ड्यूटी करते हैं, राज्य में जितने भी सहायक पुलिसकर्मी हैं उन सबको पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान देने का अधिकार दिया जाए। लोकसभा 2024 चुनाव में सहायक पुलिसकर्मियों को मतदान पोस्टल बैलेट के माध्यम से नहीं देने दिया गया था। राज्य में इक्कीस सौ अठहत्तर सहायक मतदान कर्मी मतदान नहीं कर पाए थे। प्रतिनिधिमंडल में सुधीर श्रीवास्तव एवं पुष्कर तिवारी शामिल थे। चुनाव आयोग ने भरोसा दिलाया है कि किसी भी परिस्थिति में कोई भी व्यक्ति मतदान से वंचित नहीं होगा।
बांग्लादेशी घुसपैठ पर केवल भाजपा लगा सकती है रोक, चंपई सोरेन। भाजपा प्रत्याशी घोषित होने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन सोमवार को अपने गृह विधानसभा क्षेत्र सरायकेला पहुँचे। सरायकेला में उन्होंने भाजपा कार्यकर्ता सम्मेलन में शिरकत कर कार्यकर्ताओं को एकजुट किया है। पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन दोपहर रांची से सरायकेला जिला के कांड्रा पहुँचे। कांड्रा एसकेजी कॉलोनी में आयोजित कार्यकर्ता जनसभा को उन्होंने संबोधित किया और लोगों को भाजपा के पक्ष में मतदान करने की अपील की। इसके बाद चंपई सोरेन ने गम्हरिया प्रखंड अंतर्गत दो दो अलग अलग स्थानों पर कार्यकर्ता सभा में शामिल होकर आगामी चुनाव में भाजपा की जीत सुनिश्चित कराने को लेकर कार्यकर्ताओं को एकजुट रहने का संदेश दिया है। Jharkhand में आज जारी होगा दूसरे चरण की अधिसूचना। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण की अधिसूचना मंगलवार 22 अक्टूबर को जारी होगी। इसके साथ ही Jharkhand की बाकी बची अड़तीस विधानसभा सीटों के लिए नामांकन शुरू हो जाएँगे। इन अड़तीस सीटों में तीन अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं, वहीं आठ अनुसूचित जनजाति के लिए। बता दें, दूसरे चरण की अधिसूचना जारी होने के बाद नामांकन का दौर शुरू हो जाएगी। उम्मीदवार उनतीस अक्टूबर तक नामांकन दाखिल कर सकेंगे। वहीं 30 अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जाँच होगी और 1 नवंबर तक उम्मीदवार अपना नाम वापस ले सकेंगे। बता दें, दूसरे चरण की वोटिंग 20 नवंबर को होगी। वहीं 23 नवंबर को Jharkhand की सभी इक्यासी विधानसभा सीटों पर मतगणना कराई जाएगी। Jharkhand में विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया 25 नवंबर को पूरी हो जाएगी। झामुमो में शामिल हुए लुइस मरांडी सहित आधा दर्जन नेता। Jharkhand की सियासत में एक बड़ा उलटफेर हुआ है। Hemant Soren ने लुइस मरांडी सहित आधा दर्जन बड़े नेता को झामुमो में शामिल कराया है। मिली जानकारी के मुताबिक पूर्व मंत्री एवं पूर्व विधायक लुइस मरांडी, पूर्व विधायक घाटशिला लक्ष्मण टुडू, पूर्व विधायक बहरागोड़ा कुणाल षडंगी, सरायकेला विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के पूर्व प्रत्याशी गणेश महली, पूर्वी सिंहभूम के भाजपा जिला अध्यक्ष बारी मुर्मू, भाजपा नेता बास्को बेसरा ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सदस्यता ग्रहण की है। बता दें कि भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष और राज्य सरकार की पूर्व मंत्री लुइस मरांडी ने टिकट नहीं मिलने के बाद इस्तीफा दे दिया। अपने त्याग पत्र में उन्होंने कहा है कि दूसरे दलों से आए नेता भाजपा में हावी हो गए हैं। निष्ठावान कार्यकर्ता लगातार दल में उपेक्षित हो रहे हैं। लुइस मरांडी ने सोमवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren से भी मुलाकात की। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि वह जामा या दुमका विधानसभा क्षेत्र से पार्टी की प्रत्याशी हो सकती है। कांग्रेस ने इक्कीस सीटों पर उम्मीदवारों का किया ऐलान। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर इक्कीस सीटों के लिए उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। इस सूची के अनुसार कांग्रेस ने अपनी पुरानी टीम पर ही भरोसा जताया है और एक बार फिर सरकार में कांग्रेस कोटे के चारों मंत्रियों को उनकी पसंदीदा सीट से ही उम्मीदवार बनाया गया है। इसके अलावा पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार को जमशेदपुर पूर्वी से टिकट दिया गया है, जबकि रामगढ़ से एक बार फिर ममता देवी को टिकट मिला है। बहरी से कांग्रेस विधायक उमाशंकर अकेला को टिकट मिलने पर संशय के बादल छाए हुए हैं। उन्हें देर रात तक टिकट नहीं मिल पाया था।
तेईस हाथियों के झुंड ने 10 घंटे बाधित किया रेल परिचालन। चक्रधरपुर रेल मंडल के बंडामुड़ा में हाथियों का झुंड आ जाने से हावड़ा मुंबई मुख्य मार्ग के चक्रधरपुर रेल मंडल में साढ़े नौ घंटे से ज़्यादा ट्रेनों का परिचालन ठप पड़ गया। जानकारी के मुताबिक तेईस हाथियों का झुंड रविवार की रात साढ़े सात बजे से बंडामुड़ा रेलवे स्टेशन के पास रेल पटरी और आसपास खड़े हो गए, जिसके कारण रेलवे ने ट्रेनों का परिचालन रात में रोक दिया। हाथियों के झुंड जब सोमवार की अहले सुबह उस क्षेत्र से चला गया, तब वन विभाग ने ट्रेनों को 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलाने की अनुमति दिया है। इसके बाद अप रेल लाइन में सोमवार की अहले सुबह चार बजकर पैंतीस मिनट और डाउन रेल लाइन में सुबह चार बजकर चालीस मिनट के बाद से ट्रेनों का परिचालन 10 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से शुरू हुआ है। सीट बंटवारे को लेकर असमंजस में राजद। Jharkhand विधानसभा चुनाव में महागठबंधन में सीट शेयरिंग के झामुमो कांग्रेस के फॉर्मूले से नाराज राजद अब भी उहापोह में है। लगातार दूसरे दिन राजद कोई निर्णय नहीं ले सका है। बार बार पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस टलती रही। राजद के कार्यकारी अध्यक्ष सह बिहार विधानसभा क्षेत्र के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव पिछले तीन दिनों से रांची के होटल रेडिसन ब्लू में जमे हुए हैं। वे अपने कार्यकर्ताओं, Jharkhand के नेताओं के साथ मंत्रणा कर रहे हैं। सोमवार की देर रात तक सभी बैठकें बेनतीजा रही है। बता दें, रविवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस टलने के बाद दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजद के राष्ट्रीय प्रवक्ता सह सांसद मनोज झा ने घोषणा की थी कि महागठबंधन में फैसला हो या न हो, राजद सोमवार की सुबह ग्यारह बजे अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर देगा। Jharkhand में एक मंच पर आएँगे मोदी नीतीश। भारतीय जनता पार्टी समेत एनडीए ने अपने ज़्यादातर प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। पहले चरण के मतदान के लिए 25 अक्टूबर तक नामांकन की तिथि है। इसके बाद एनडीए अपने प्रचार अभियान का प्रारंभ करेगा। पहली सभा रांची में होगी। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, एलजेपी प्रमुख चिराग पासवान और आजसू प्रमुख सुदेश महतो एक साथ मंच पर उपस्थित रहेंगे। इस कार्यक्रम की तिथि और स्थान तय करने के लिए प्रदेश भाजपा ने केंद्रीय नेतृत्व से संवाद किया है। बता दें, एनडीए की कोशिश बड़े कार्यक्रम के ज़रिए एकजुटता का संदेश देने की है। इससे पहले भाजपा मुख्यालय में आजसू प्रमुख सुदेश महतो और एलजेपी के नेता अरुण भारती संयुक्त संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर चुके हैं। बीजेपी के छियासठ में से 35 से अधिक प्रत्याशी दल बदलू जेएमएम। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सोमवार को भाजपा के घोषित प्रत्याशियों की सूची की आड़ में निशाना साधा है। पार्टी ने एक्स पर पोस्ट कर कहा है कि इनमें से 35 से अधिक प्रत्याशी ऐसे हैं जो दूसरे दलों से आए हुए हैं। भाजपा के कार्यकर्ता आजीवन झोला और डंडा धोते रहे और दल बदल कर आने वालों को पार्टी ने टिकट दे दिया है।
जारी की गई सूची में वैसे नेताओं के नाम और उनकी पूर्व की पार्टी का भी उल्लेख किया गया है। बता दें, सूची में बताया गया है कि बाबूलाल मरांडी झाविमो से, तोलोबिन हेम्ब्रम झामुमो से, परितोष सोरेन झाविमो से, माधव महतो झाविमो से और आजसू से, सीता सोरेन झामुमो से, देवेंद्र कुमार झाविमो से। सरकार ने मुखिया के मांगों को नहीं किया पूरा संघ। जामताड़ा सदर प्रखंड सभागार में सोमवार को मुखिया संघ की बैठक हुई। अध्यक्षता संघ के जिला अध्यक्ष दिविशन हांसदा ने की है। बताया है कि बीते माह मुखिया संघ की ओर से अनिश्चितकालीन हड़ताल की गई थी। इस हड़ताल से झारखंड सरकार की कई जन कल्याणकारी योजनाएँ प्रभावित हो रही थी। वहीं योजनाओं को घर घर तक पहुँचाने के लिए सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चलाए जा रहे थे। इस स्थिति को देखते हुए ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी के आश्वासन के बाद हड़ताल खत्म कर दिया गया था, लेकिन हड़ताल समाप्त करने के बाद ही मांगों को पूरी नहीं हुई। इसको लेकर हम सभी मुखिया संघ विचार विमर्श कर आगे की रणनीति तैयार कर रहे हैं। सलमान खान को धमकी का झारखंड कनेक्शन। बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को धमकी मामले का कनेक्शन झारखंड से जुड़ रहा है। बता दें, सलमान खान को पाँच करोड़ रुपए देने के लिए धमकी भरा मैसेज किया गया था। घटना का पता चलते ही मुंबई पुलिस एक्शन में आ गई है और मामले की जांच में जुट गई है। मुंबई पुलिस को जांच के दौरान मैसेज भेजने वालों की लोकेशन झारखंड में मिली है। पुलिस आगे की जांच कर रही है। हालाँकि इस बीच धमकी देने वाले ने दोबारा मैसेज कर माफी भी मांगी है। मैसेज करने वाले ने कहा है कि उससे यह मैसेज गलती से गया और उसके लिए वो माफ़ी चाहता है। बता दें, एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को पिछले हफ्ते ट्रैफिक कंट्रोल के व्हाट्सएप नंबर के जरिए धमकी भरा मैसेज मिला था। के रवि कुमार ने जेएमएम के आरोप को बताया बेबुनियाद। झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य द्वारा मतदान के समय को लेकर लगाए गए आरोप बेबुनियाद और तथ्यों से परे हैं। उन्होंने कहा है कि झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में मात्र तीन प्रतिशत मतदान केंद्रों पर ही शाम चार बजे तक मतदान होगा। झारखंड विधानसभा चुनाव चौदह में नवासी फीसदी एवं उन्नीस में तिरसठ फीसदी मतदान केंद्रों पर सुबह सात बजे से शाम तीन बजे तक मतदान हुआ था। वे सोमवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में पत्रकार से बातचीत कर रहे थे। गढ़वा में गरजे सीएम हेमंत, बीजेपी को बताया विकास विरोधी। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि आज बाबा बंशीधर की नगरी से चुनावी यात्रा की शुरुआत की गई है। झारखंड के इतिहास में पहली बार निश्चित समय सीमा से पहले चुनाव कराया जा रहा है। चुनाव आयोग की विशेष शक्ति का ऐसा दुरुपयोग चिंताजनक है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी की चुनावी रणनीति विकास नहीं बल्कि हिंदू मुस्लिम अड़ंगा बिछड़ा यानी जातिवाद है। वे गढ़वा के गोविंद उच्च विद्यालय के मैदान में गढ़वा विधायक और पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर की नामांकन जनसभा को संबोधित कर रहे थे।
मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि केंद्र सरकार पहले राज्य के विकास कार्यों में अड़ंगा डाली, फिर उन्हें बेवजह जेल भेज दिया। भ्रष्ट नेता घुटने टेक कर भाजपा में शामिल हो रहे हैं। उन्होंने यह मालूम होना चाहिए कि Hemant Soren शिबू सोरेन का बेटा है, भ्रष्ट नहीं है, यह झुका है न झुकेगा। उन्होंने कहा है कि राज्य में महिलाओं को सशक्त किए जाने लगे हैं, गरीब किसानों को मजबूत किए जाने लगे हैं। धन्यवाद।